Lebanon का hezbollah लगातार उत्तरी Israel पर भीषण हमले कर रहा है और उसके जवाब में इजरायली सेना के लड़ाकू जहाज दक्षिणी लेबनान में घुसकर रॉकेट और मिसाइलें बरसा रहे हैं। दरअसल IDF hezbollah के उन कमांडरों की तलाश में है जिनकी अगुवाई में उत्तरी Israel पर हमले हो रहे हैं। और इसी कड़ी में इजरायली एयरफोर्स ने 3 जुलाई 2024 को hezbollah की अजीज यूनिट के कमांडर मोहम्मद नाहिम नसीर को मार गिराया था। नसीर को IDF ने एक ड्रोन हमले में al-Haouch इलाके में मार गिराया है। उन पर हमला उस वक्त हुआ जब वो अपनी कार में सवार थे और इसी हमले में मोहम्मद कशाब भी मारा गया है, जो hezbollah का एक दूसरा कमांडर था। नसीर की मौत से hezbollah को बहुत बड़ा झटका लगा है और अब hezbollah Israel से बदले की आग में जल रहा है। और इसी बदले की आग में hezbollah ने Israel पर एक बहुत बड़ा हमला किया है। दरअसल hezbollah ने उत्तरी Israel के ऊपर करीब 200 रॉकेट और विस्फोटकों से लदे 20 आत्मघाती ड्रोन से हमला किया है। यह हमला इतना भीषण था कि सीरियाई गोलन हाइट्स इलाके में सड़कों को बंद करना पड़ा। वहीं खुली जगहों पर आग तक लग गई और इसकी वजह से इन इलाकों में बत्ती भी गुल हो गई। इस हमले को लेकर लेबनानी न्यूज एजेंसी अल मयादीन का कहना है कि इस बार hezbollah ने Israel के नए सैन्य अड्डों पर हमला किया है। कब्जे वाले गोलन हाइट्स, अपर अल जलील, अल जलील के काफी भीतर सफाद और नहारिया में hezbollah के हमले हुए हैं। वहीं hezbollah का कहना है कि उसने IDF की नई पोजीशंस जो कफार ब्लम में थी उन पर कत्यूशा रॉकेट से हमला किया है। hezbollah का यह भी कहना है कि उसने आयलत बैरिक्स में IDF की 91वीं डिवीजन के नए हेडक्वार्टर और 7वीं आर्म्ड ब्रिगेड के हेडक्वार्टर पर भी हमला किया है, जो कत्साविया बैरिक में था। hezbollah के मुताबिक उसने 7वीं ब्रिगेड की आर्म्ड बटालियन पर गामला बैरिक और 210वीं डिवीजन पर नाफा बेस में हमला किया है। इसके साथ ही यार्डन बैरिक्स की 210वीं डिवीजन की आर्टिलरी डिवीजन पर भी हमला हुआ है। और hezbollah के इन हमलों को लेकर इजरायली मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि हमने उत्तर को खो दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सीरियन गोलन हाइट्स में hezbollah के हमलों में IDF का एक जवान मारा गया है, जबकि कई सैनिक घायल हुए हैं। मृतक जवान की पहचान मेजर इटाई गालिये के रूप में हुई है, जिसकी उम्र 38 साल थी। वो यिफ्ता रिजर्व आर्म ब्रिगेड की 8679वीं यूनिट के डिप्टी कमांडर थे।
हालांकि इन हमलों को लेकर IDF का कहना है कि हिजबुल्लाह के कई रॉकेट्स को आयरन डोम ने मार गिराया था, जबकि कुछ रॉकेट्स पकड़ में नहीं आ पाए और इन रॉकेट्स और ड्रोन्स की वजह से खुले इलाके में आग लग गई। हाइफा के पास एक मॉल में आग लगने की एक घटना हुई है। वहीं हिजबुल्लाह के मुताबिक उसके इन हमलों में IDF के कई जवान घायल हुए हैं।